हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू जीगे नाइस फ्रेंड्स आज जो हमारा टोपिक होगा पादप अनुवांसी की से डिलेटेड टोपिक होगा वेरी वेरी मोस्ट इंपोटेंट कोशन है भविवेकल्पी कोशनों पर आदारीत है तो फ्रेंड्स अगर भी तक आपने चैनल को सब सब्सक्राइब नहीं है तो पिलीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए चलिए स्टार्ट करते हैं देखते हैं पादप अनुवांसी की से डिलेटेड इंपोटेंट कोशन कोशन नमबर पहला है वनसागती के अध्यन से सम्मंदित जीव विज्ञान की साखा है इं ग्रेगर जोहन मैंडल इनको कह दिया जाता है विज्ञेगर जोहन मैंडल इनका पूरा नाम है जिनको अनुवांसी की का जनक या पितहा कहा जाता है कोशन नमबर 3 है RRB 2005 में कोशन आया था जीन सब्द का सवपर्थम परियोग किसने किया था इन्पोटेंट कोशन है इस कोशन का जो सही आंसर हो जाएगा ओप्सन D जोहनसन ने सबसे पहले जीन सब्द का परियोग किया था नेस कोशन है वनसा गती की इकाई है वनसा गती की जो इकाई है वह जीन है ओप्सन C इसका सही हो जाएगा जीन कोशन नमबर 5 है मेंडल ने किस पोधे पर संकर्वन परियोग किया इन्पोटेंट कोशन है तो इस कोशन का जो सही आंसर हो जाएगा ओप्सन C गार्डन P मतर का पोधा ओप्शन C इस का सही हो जाएगा गर्डन पी या फिर मतर के पोधा भी ओप्शन में आ जाता है next question है बार बेरा मे के लिए नटाक किस पोधे पर कारिय के लिए परसिद है तो इस question का जो सही अंसर हो जाएगा ओप्शन B मक्का मक्का पर कारियों के लिए परसिद है बार बेरा मेलिक नान्टा question number 7 है ग्रेगर मैंडल निन में से किसके परतिपादन हेतु परसिद है तो अनवान सिखी के पिता कहा जाता है तो अनवान सिखता के लिए तो option 6 का सही हो जाएगा अनवान सिखता के नियम के लिए परसिद है ग्रेगर मेंडल next question number है मेंडल द्वारा परतिपादित अनवान सिखता की तीन महतपून नियम संबंद इस्तापित करते हैं तो इस question का जो सही अंसर बन जाएगा पर्थकरन सवतंत्र अप्यूएन अवं परभाविता अपरभाविता का option C इसका सही हो जाएगा पर्थकरन सवतंत्र अपरुएन अवं परभाविता अपरभाविता का option C next question number 9 है मेंडल ने मटर के पोधे का चैन किया क्योंकि important question है तो इस question का जो सही answer हो जाएगा option c इन में विप्रेयाई लक्षण उपस्तित होते हैं option c इसका सही हो जाएगा next question number 10 है मेंडल के नियमों का एक उपुपाद है important question है तो इस question का जो सही answer हो जाएगा सहल गुनता option d साहल गंता एक अपवाद है मेंडल के नियम का तो फ्रेंड्स अन्वांसी की विज्ञान से रिलेटेड यह कुछ कोस्टेंज है अगर इन कोस्टेंजों में आप लोगों के एक भी कोस्टेंज अच्छा लगो तो फिलीज वीडियो को लाइक करना सेर करना और चैनल को सब्सक